Hey guys, this is Kinari Singh and a warm welcome to Glitz Vision USA. जैसे कि अब सब जानते हैं कि Anupama की makers बहुत जल्द एक web series लाने वाले हैं, Anupama Namaste America. ये web series जो है 11 episodes की होगी and इस web series में Anupama की जो जिन्दगी होती है 17 साल पहले वो बताई जाएगी कि कैसे Anupama को एक मौका मिलता है America जाने का and उसके बाद क्या होता है, उस अपने definitely पूरा तो नहीं हो पाता है, बट क्या का circumstances होते हैं, Anupama की लाइफ 17 साल पहले कैसी होगी, ये दर्शा आया जाएगा. Well, हम बहुत अब excited हैं इस web series के लिए कि इस web series में हमें क्या-क्या देखने मिलेगा Anupama के बारे में, करना चाहती थी, बट past में किसी न किसी वज़े से वो successful नहीं हो पाया and वो ये भी कहती हैं कि रितिका एक बहुत ही empowering character है और ये जो character है उनको बहुत पसंदाया और उनके दिल के भी बहुत करीब हैं. हम ये भी बता दे कि ये पहली बार नहीं है जब पूजा और सुधानशु पांडे एक साथ काम करेंगे, पास में भी पूजा और सुधानशु ने एक दुसरे के साथ काम किया ही है, तो अगर बास करें रितिका की character की ये वनराज की girlfriend की रूप में दिखेंगी, तो क्या इससे ये पता चलेगा कि कहीं न कहीं वनराज और रितिका एक दुसरे से प्यार करते थे, लेकिन क्योंकि जो वनराज की दादी थी या जो वनराज की family थी उन्हें रितिका के और वनराज के relationship से कुछ issue था, और वनराज की शादी इसके बाद अनुपमा से करा दी गई, या फिर 17 साल पहले भी बनराज लॉयल नहीं थे अपने शादी में और 17 साल पहले भी उनकी गर्फरेंड रह चुकी थी, यह तो सारे speculations है जब अनुपमा नमस्ते अमेरिका जो की hot star पे आने वाला है, जब वो air होगा तब हमें इन सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे, फिलाल वी आर वेरी excited की पुजा बैनर जी वापसी कर रही है, और वो रितिका के इस character में दिखेंगी, do let us know की आपके क्या views और आप कितने excited है, अनुपमा नमस्ते अमेरिका के लिए, अनुपमा पूसिपन पूस्सरी कि अच्छिशन यदिख,